तो दोस्तों, क्लास में सबसे समझदार बच्चा, सबसे पढ़ाकू बच्चे से सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन करता है उसका टीचर। क्रिकेट टीम में सबसे बेहतरीन प्लेयर से सबसे ज़्यादा उम्मीद करता है उसका कैप्टन। स्टॉक मार्केट में अगर बात करेंगे तो एक पुराना ब्रोकर अगर कुछ गलती कर दे, गलती से भी या जानबूझ के, तो उससे एक तरीके से डिसअपॉइंटमेंट होती है। तो इस केस में Motilal Oswal उन्नीस सौ सतासी, 1987 में बना था ये ब्रोकर, उसके बाद इसने अपनी एक जर्नी बनाई है। अगर उस जैसे ब्रोकर ने कोई हल्की सी भी गलती कर दी तो SEBI को एक्शन लेना पड़ा, चाहे अच्छे मन से चाहे बुरे, लेकिन एक्शन लिया है। एक्शन लिया है, 25 लाख रुपए का एक्शन लिया है। क्यों लिया है ये एक्शन? Motilal Oswal के क्लाइंट्स को क्या घबरा जाना चाहिए? इस video में जानने की कोशिश करेंगे। आइए शुरू करते हैं। अगस्त 2019 से सितंबर 2019 तक इंस्पेक्शन हुआ Motilal Oswal के रिकॉर्ड्स का, काम करने के तरीके का। और ये इंस्पेक्शन कब का हुआ? इंस्पेक्शन हुआ ये पिछले डेढ़ साल में जो काम किया है Motilal Oswal ने अपने क्लाइंट्स के साथ, उसमें क्या-क्या खामियां हैं और खामियां दिखी। अभी खामियों का फैसला चाहे आज आया है, इंस्पेक्शन 2019 में कर दी थी, 2022 में रिजल्ट आया है, that's SEBI for you, but आया, that's a good thing, आया, 3 साल में आया बट आया। लेकिन क्या Motilal Oswal ने गलतियां की? 5 गलतियां। पहली गलती, misutilization of client funds, clients के पैसे को गलत तरीके से यूटिलाइज किया गया। दूसरा, समय से ज़्यादा देर तक उनको फंडिंग दी गई margin ट्रेडिंग के लिए, जो नहीं दी जानी चाहिए। T plus two plus five days के बियॉन्ड समय दिया गया, जो कि गलत है। margin reporting इनकरेक्ट थी, गलत थी, उसमें खामियां थी। क्लाइंट्स के E K Y C rather C K Y C data जो अपलोड करना होता है उनको, उसमें कमियां पाई गई, गैप्स पाए गए, कई कई जगह तो डिटेल्स भी मिसिंग थी, और client order placement के एविडेंस को मेंटेन नहीं किया कुछ समय के लिए। हालांकि ये सारी की सारी कमियां Motilal Oswal ने उस पर्टिकुलर इंस्पेक्शन पीरियड के बाद सब ठीक कर दिया, लेकिन SEBI का कहना है कि देखिए, चाहे आप पुराने ब्रोकर हैं चाहे नए हैं, गलतियां अगर आप करेंगे तो आपको सामना करना पड़ेगा। पेनल्टी का भी 25 लाख का फाइन लगाया जाता है। अब डिटेल में गलतियां क्या हैं, देखिए SEBI ने पाया कि एक्सचेंज को एफ एंड ओ का जो डेटा देना होता है रेगुलर बेसिस पे हर ब्रोकर को, उस केस में एफ एंड ओ का डेटा Motilal Oswal ने गलत दिया। दूसरी चीज़, जो सी के वाई सी होता है, central know your customer data, जब आप अकाउंट खोलते हैं तो उस समय पे जो डिटेल लेते हैं, डॉक्यूमेंट लेते हैं, वो C E R S A I CERSAI के जो रेपोजिटरी है उस पर अपलोड करना होता है। सरसाई क्या है? Central registry of securitisation asset reconstruction and security interest of India. अब Motilal Oswal ने ये तो कह दिया कि देखो दोस्तों, हमने सब गलतियां ठीक कर दी हैं, लेकिन उस समय पे जब गलतियां हुई थी उससे उन्होंने मना नहीं किया कि हाँ हमसे गलतियां नहीं हुई हैं। उस केस को लेकर उन्होंने कहा कि आपको कुछ ना कुछ पेनल्टी देनी पड़ेगी, और पेनल्टी उन्होंने देनी है 25 लाख रुपए की। अब क्या Motilal Oswal के क्लाइंट्स को टेंशन लेनी चाहिए?
अब नहीं, तब लेनी चाहिए थी। अब ये सारी की सारी जो खामियां हैं वो सॉल्व कर दी गई हैं। देखिए, हर ब्रोकर कुछ ना कुछ लेवल पे अपने आप को इवॉल्व कर रहा होता है, तो कई बार कुछ गलतियां हो जाती हैं। अगर आप Motilal Oswal के कंप्लेंट परसेंटेज को देखें तो रिलेटिवली हमेशा कम लगेगा as compare to the general industry. दर बाय दर अगर आप देखेंगे, साल बाय साल, मंथ बाय मंथ देखेंगे तो हो सकता है कभी ऊपर नीचे हो, but generally more और लेस वर्स्ट ब्रोकर्स में से या वर्स्ट देन एवरेज ब्रोकर्स में से भी इसका नाम नहीं आता है। तो from that perspective it's a good brand, it has decent platforms, research बढ़िया है, ऑफलाइन प्रेजेंस है, तो ब्रोकर के लेवल पे कुछ खामी नहीं है। बट अगर दिक्कत हुई है तो बताएंगे, और इस केस में बताना हमारा जिम्मेवारी है आपके लिए। Motilal Oswal के केस में कुछ प्रॉब्लम हुई थी, 2019 की बात है ये, 3 साल पहले, लेकिन अब सॉल्व कर ली गई है। नॉनदलेस एज ऑफ नाउ इतना ही दोस्तों, जो प्रॉब्लम थी आपको बताई, इनके 5 दिक्कतें थी, पांचों की पांचों अब सॉल्व कर ली गई हैं। अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे बाकी की बातों को लेके। स्टॉक मार्केट में जो भी होता है अ Digital Blogger पे डिस्कस होता है। Take care, bye bye.